नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel SB medicine में। आज हम रिव्यू करेंगे ketostar lotion का, इसके क्या क्या उपयोग हैं, फ़ायदे हैं और इसका यूज़ आपको कैसे करना है। जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Ketostar lotion life star pharma का बेस्ट प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस है एक सौ इक्यावन रुपये पर पैक। इसका कंटेंट्स होता है ketoconazole टू परसेंट और जिंक पायरिथियोन होता है इसमें एक परसेंट। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। वैसे एक ओटीसी ड्रग है, फिर भी आप इसका यूज़ डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये आपको सभी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। Ketostar lotion एक एंटी डेंड्रफ है जो एंटी फंगल दवाओं का एक कॉम्बिनेशन है। इस लोशन का उपयोग रूसी और फंगल इन्फेक्शन के लिए किया जाता है। अगर आपको बालों में खुजली चलना, जलन होना, डेंड्रफ की समस्या है, बालों की जड़ें कमज़ोर हो गई हैं रूसी की वजह से, जिस कारण बाल ज़्यादा झड़ने लगे हैं, candida infection, valley fever, histoplasmosis और ब्लास्टोमाइकोसिस जैसी प्रॉब्लम है, तो इस लोशन का यूज़ आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। बहुत सी बार डॉक्टर्स इसको Cushing syndrome, jock itch, athlete foot, सेहुआ और नाभि के इन्फेक्शन जैसी समस्याओं में भी दूसरी एंटी फंगल और एंटी एलर्जिक दवाओं के साथ में as a supportive medicine prescribe करते हैं, जहां इसके रिजल्ट काफ़ी शानदार मिलते हैं। ये ओनली एक्सटर्नल यूज़ यानी बाहरी यूज़ के लिए हैं। इसे हफ्ते में दो बार ही यूज़ करना है। मात्र चार महीने में आपको सभी तरह के इन्फेक्शन और डेंड्रफ से छुटकारा मिल जाएगा। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके यूज़ के समय आपकी आँख, नाक या अगर ये मुंह में चला जाता है तो इसे तुरंत धो लें और मुंह में कुल्ला कर लें। ये जेड टी पी ओ और एक कंडीशनर युक्त होता है, यानी कि इसके यूज़ से आपको कंडीशनर वाला फ़ायदा भी मिलता रहेगा। नॉर्मली इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, पर कुछ जो कभी-कभार नज़र आ सकते हैं वो हैं स्किन पर जलन होना, रेडनेस आना और हल्की खुजली आपको फील हो सकती है। हो सकता है इन सभी साइड इफ़ेक्ट के अलावा भी आपको कोई और भी अदर साइड इफ़ेक्ट नज़र आए। अगर ऐसा होता है तो आप इसका यूज़ बंद कर दें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video ज़रूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.